दोस्तों मेरे पास अफसर बहुत सारी क्योशन आते रहते हैं इंगेजमेंट से रिलेटिट या फिर कहूं के फ्यांसे से रिलेटिट कि अपने फ्यांसे से कितनी बात करनी चाहिए कब बात करें, ज्यादा बात करें, नहीं करें, रोमेंटिक बात करें, नहीं करें ऐसे बहुत सारी question मुझे को आते रहते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको सारी question का जवाब देने वाले हूँ शुरू करते हैं वीडियो सबसे पहला question कि engagement के कितने time बाद आपको अपने फ्यांसे से call करना चाहिए उससे बात करनी चाहिए तो इसका आंसर ये है कि आपको जब ठीक लगे जब आप comfortable हूँ आप call कर सकते हैं ऐसा कोई hard and fast rule नहीं है कि आपको इतने time के बाद ही उससे बात करना है दूसरे question कि engagement के बाद पहला call किसे करना चाहिए लड़की को या फिर लड़की को तो देखिए इसमें भी hard and fast rule नहीं है कि भी लड़का ही call करेगा या फिर लड़की ही call करेगी बट फिर भी मैं यही कहूंगी कि हो सके तो लड़कीया पहले call ना करें थोड़ा सा wait करें कि लड़का सामने से call करें क्योंकि long term बढ़ना अगर आप पहले call करती है तो लड़का यह सोचता है कि लड़की चालू है कुछ लोग कुछ लड़के ऐसे होते हैं तो कोशिश करें पहले call आप ना करें लड़के call आए थर्ड question है कि आपको फ्यांसे को call करके I love you बोलना चाहिए प्रपोस करना चाहिए तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं देखें आप अपने फ्यांसे से बात करनी जब शुरू करते हैं तो आप normally उसकी तारीफ कर सकते हैं कुछ अच्छा कह सकते हैं इतना जल्दी उसको I love you ना बोलें क्योंकि आपको वो पसंद है इतना तो ठीक है लेकिन अगर आप उसको इतना जल्दी I love you बोल देंगे न तो उस I love you का कोई मतलब नहीं है क्योंकि आप उसको जानते नहीं है पहचानते नहीं है सिर्फ लुक में आपने देखा है तो इतनी जल्दे किसी को प्यार कैसे हो सकता है और ये इतना जल्दी आपवर्ड भी होता है तो इतना जल्दी एक दो बात में ही सामने वाले को I love you ना बोले थोड़ा सा टाइम ले थोड़ी सी कॉन्वेसेशन आपकी चले धीरे धीरे आप उसको जाने पहचाने फिर आपको कभी लगे कि यार बहुत ज़दा आपटैश है उससे तब आप उससे I love you कह सकते है लेकिन स्टार्टिंग में ही कॉल करके इसको I love you ना बोले फोर्थ कोईशन क्या शादी से पहले ज्यादा बात करने से रिष्टा तूट सकता है तो इसका जवाब है नहीं रिष्टा रहेगा या फिर तूटेगा ये डिपैंड करता है आपके उपर लोग जो बड़े बुजर्ग होते हैं वो बात करने के लिए इसलिए मना करते हैं कि जब लड़का लड़की आपस में बात करते हैं कभी-कभी कुछ ऐसी बाते भी कह देते हैं जो उनको नहीं कहना चाहिए जिसके वज़े से सामने वाला इंसान रिष्टा तोड़ देता है कुछ ऐसी बाते आप ना कह दें प्यार में या अटेश्मेंट में इसलिए बड़े वुजर्ग आपसे मना करते हैं अगर आपने फ्यांसे से बात कर रहे हैं और या नहीं कहना है ये बहुत ज़्यादा जरूरी है जानना फिफ्ट क्योशन क्या आप इंगेश्मेंट के बात अपनी फ्यांसे से रोमेंटिक बात कर सकते हैं तो इसका जवाब है बिलकुल कर सकते हैं बट ये डिपेंड करता है आपके फ्यांसे पर ऐसा ना हो के वो कमफर्टेबल नहीं है और आप बस इसलिए रोमेंटिक बात कर रहे हैं क्योंकि वो आपकी फ्यांसे है ऐसा ना करें ये डिपेंड दो लोगों के उपर करता है अगर आप दोनों आपस में फ्रेंक हैं कमफर्टेबल हैं आप बहुत लंबे टाइन से बात कर रहे हैं तो ठीक है आप रोमेंटिक भी हो सकते हैं लेकिन अगर आपकी जो सामने वाली फ्यांसे है लड़का है ये लड़की है वो कमफर्टेबल नहीं है वो अभी नहीं है ऐसी बाते करने में अच्छा फिल नहीं करता तो आप ऐसी बाते ना करें तो ये डिपेंड करता है आप दोनों की अंडरस्टेंडिंग पर आप दोनों के कमफर्ट लेबल पर अगला क्योशन अगर आपकी जो फ्यांसे है वो आपसे बात नहीं करती आपसे बात करते हुए कत्राती है आपको सामने से कॉल नहीं करती तो इसका क्या मतलब है इसका आंसर ये है कि इसके बहुत सारे मतलब होते है इसका मतलब ये हो सकता है कि उस लड़की की फैमिली उसको मना करती है बात करने के लिए दूसरा ये भी हो सकता है कि वो खुद बहुत ज़दा शर्मीली लड़की है इसलिए उसकी हिम्भत नहीं होती बात करने की थर्ड ये भी हो सकता है कि वो खुद डड़ती है कि कुछ उच नीच ना हो जाई, ये रिष्टा ना तूट जाई इसलिए वो आपसे बात नहीं करती फूर्थ ये भी हो सकता है कि उसकी लाइफ में कोई और हो जिसको वो पसंद करती है इसके वेसे आपसे बात नहीं करती फिफ्थ रीजन ये भी हो सकता है कि जो आपकी फ्यान से है वो आपसे बात करते में enjoy नहीं करते तो कोई interest नहीं आता आप बहुत boring लगते हो वो इसलिए आपसे बात नहीं करते तो आपसे बात ना करने के बहुत साई reason हो सकते हैं कौन सा reason है या आपको पता करना है अगला question अगर आपका फ्यान से आपसे बत्यमीजी करता है या बत्यमीजी करती है उल्टा बोलता है respect नहीं देता तो क्या आपको उससे शादी करनी चाहिए तो इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं इस चीज़ को आप समझे कि जो लड़का या फिर जो लड़की engagement के बाद ही इतना गंदा attitude दिखाता है आपके लिए वो शादी के बाद कितना गंदा दिखाएगा तो वो engagement आपको तोड़ देनी चाहिए क्योंकि अगर आपने वो engagement लोगों के वज़े से कर ली तो फिर शादी करके आप पूरी जिंदगी पस्ताएंगे और हो सकता है ऐसी नौबत आ जाए कि एक दिन आपको शादी तोड़नी बड़े तो उससे बेटर है कि आज ही आप उस engagement को तोड़ दे ऐसी engagement में ना रहे अगला क्योशन अगर आपकी engagement हो गई है और अब आप अपने फ्यांसे को पसंद नहीं करते आपका दिल उस पर नहीं आता reason चाहे कुछ भी हो लेकिन अगर आपका उस पर दिल नहीं आता तो क्या करना चाहिए शादी कर लिनी चाहिए या फिर नहीं करने चाहिए तो इसका जवाब है शादी नहीं करनी चाहिए same कि जिसके उपर आपका दिल अभी ही नहीं आ रहा है शादी के बाद क्या खाक आएगा सो कभी भी शादी मजबूरी में नहीं करनी चाहिए और engagement के बाद शादी तक का जो बीच का टाइम होता है वो यही जन पेचान के लिए होता है यही देखने के लिए होता है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ में comfortable है या नहीं रहना चाहते हैं या फिर नहीं रहना चाहते हैं इस बीच किसी भी reason से अगर आपको यह लगता है कि आप उसके साथ में नहीं रहना चाते, आप उसे पसंद नहीं करते तो उस engagement को तोड़ दीजी क्योंकि ऐसे इंसान से शादी करके आप अपनी जिंदगी तो खराब करेंगे साथ ही साथ उस इंसान की भी जिंदगी खराब ही करेंगे जिस engagement में आप खुश नहीं है उस इंसान से शादी ना करें तो ये थे वो सारे क्योशन जो अभी तक मेरे पास मेल में अकसर अलग-अलग लोगों ने पूचे हैं तो उन सारे क्योशन का समप था इस वीडियो में इसके अलावा कोई ऐसा क्योशन है जो इसमें मैंने कबर नहीं किया है आप जानना चाहते हैं तो मुझे कॉमेंट पॉक्स में जरूर बताएं उसका रिप्लाइब भी मैं आपको जरूर करूँगी